आपको research करना आता है कि नहीं और आपको practically आप drafting कैसे करते हैं क्या क्या आपके लिए tips हैं ये एक तरीके से आपको अच्छा और एक वकील जो के अपने निरे मुंशी के उपर ये अपने stando के उपर इनहसार करता है उन दोनों के दर्मयान दर difference दिखाता है आपने अच्छा वक मलक मुहमद के यू मेरे वालत साब अगर इस profession के अंदर legend है या साकिब निसार अगर इस profession के अंदर chief justice पाकिस्तान है लेजंड है वो आज भी शुमारे पकड़ के अपना register authorities के बारे में update करते हैं इस register के अंदर मेरी कुल professional life बंद है ये register गुम भी सकता है आज उसके बारे मे में भी मैं आपको पताऊंगा कि internet क्यू पर किस तरीके से आप यही चीज मवाद रख सकते हैं क्या फाइदे हैं किस तरीके से अगर आपने कोई research की और आपके पास register नहीं है तो आप घर जाएं आप अच्छे वकील नहीं बन सकते हैं मैं इतनी बड़ी बात यहां पर कर र पड़ी है favor में against है एक एक जुमले में इसमें मैंने बीच में लिखा हुआ है और इस से मैं वकील बनता हूँ इसमें मेरी सारी उमर की मुशक्कत मौजूद है माशाला वाली बात नहीं यहां पर मेरे खिलाफ भी जो judgments है अल्हम्दलिल्ला शायद बट important चीज़ मैं यह पताना आपको चाह रहा हूँ कि अच्छे वकील की और मैं आपको बता रहा हूँ अच्छा वकील वो है जिसकी आदात अच्छी है वो as a matter of course अगर कोई judgment सुनी यार यह वाली है तो वो पकड़ के अपने साथ लिख लेता है कि ए मेरे वास्ते असलहा है जिससे मैंने जंग जीतनी है जिस बंदें के पास नेरी एक चोटी सी चुरी है और दूसरे के पास बारूद और असलहा वगारा दरजनों पढ़ी हुई है चीजे वेपन्स पढ़े हुए तो वो हमेशा जीत जाता है और बात यह है आपको आपने जो मुकदमे तियार करने और जो मवाद तियार करने आपने इस तरीके से करना है जो गंदा वकील, जो कमजोर वकील होता है वो करता है कि जी रिसर्च कर रहा है, अपना नुकता ढूंड रहा होगा अच्छा, एह मेरे वास्ते नहीं बनता है, नहीं बनता, वो दूचू लिख रहे हो, अलड़ी एक दफ़ा तुमने पढ़ ली है, लिख लो कि मेरे खिलाफ है, अगली दफ़ा दूजी साइट तो पैसे मेल जानके, हो सकता है, और दूसी साइट से अगर आप पेश हो रहे हैं, आपको जो वकालत के सही को रहे हैं, किस तरीके से मुकादमा जीतना है, वो आपको इसमें रिजिस्टर में से मिलेगा, आपका रिजिस्टर बनना, मेरे अबबाजी को कोई नी पड़ी हुई, कि तिर वो पचास साल से प्रोफेशन के अंदर होगे, कि हुने भी बैक है, अचली सारे के सारी ये कर रहे होते हैं, क्यों, क्या फाइदा है, रिजिस्टर बनाने के चंद फवाइद हैं, उनके बारे में बात करेंगे, वकालत क है कि नुकता क्या है जज को पताना, हर चीज जो आप अपने रिजिस्टर के अंदर लिखेंगे, रिजिस्टर में आप मजमूनी लिखते, वकालत का गोर और एक रिजिस्टर बनाने का गोर ये है, ये मैनियल रिजिस्टर है, उसका गोर ये है कि आप उस केस में जो चीज आपने पड़ी है वो एक जुमले में बंद कर सकते हैं के नहीं मदबल क्या है? मतलब क्या है? नुकता क्या है? कोई जज्मन पड़ो अब बात यह है कि आपके बस प्रोफेशन के अंदर इप्तदा के अंदर सौ मुकदमा नहीं आना स्थाएए? मगर सौ मुकदमे को अगर आप इस तरीके से पड़ोगई जैसे सौ मुकदमे आपके हैं और अपना दिमाग उस नुकता नजर से करोगए तो सौ मुकदमे आपके हैं बात तो यह है कि जजज्मन लिखी हुई है ये High Court की judgment है उसने लिखा इस साइड ने ये कहा वे अच्छा उसने आपके लिए मुशक्कत सारी कर दी होती है उसने इस judgment पर रिलाई किया तो उसने काम कर लिया एक judgment आप पड़े हो दूसरे वकील ने ये कहा उसने उसको तोड़ने के लिए क्या नुक्ता निकाला उसका ये स सारे का सारा तो पता चाल गया कि मैं अगर मुकदमा करांगा तो मैं ये भी चीज़ें कह सकता हूं और इसके तोड़ में ये चीज़ें भी कह सकता हूं उधर जाके आप रोख जाएं जज के फैसले से पहले अच्छा मैं अगर जाज होता तो मैं क्या कहता हूं वकालत है कि आपका वकील का इंस्टिंक्ट, एक सवाल का जवाब क्या निकालना है, वो आपने अपने अंदर पैदा करना है, आप जब तक ये सवाल अपने आपसे नहीं पूछोगे, आपका दिमाग नहीं चलेगा, और मैं आपको बार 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 ये कहता हूँ, लड़कों का ख्याल है, आप लोगों का, दोस्तों का, जादा का ख्याल होता है, कि जी मुकदमे सिर्फ करने से बंदा सीखता है, इब थदा में ये काम करने से आप सीखते हैं, और इसको अगर आँखे दिमाग खोल के, अगर आप इसको अफसाने के तौर के वर एक केसलों को पढ़ेंगे, कानी है आप जब तक उसको इस point of view से नहीं लेंगे ना आपका उसमें interest develop हो गया कि बहेगा गांद आप पढ़न दा मैंनों की फाइदा सारे का सारा बात ये हर चीज में आपने चाहे statute पढ़ने हैं चाहे आप judgment पढ़ने हैं आपने आप से पूछने हुए पाई मैं इसको किस तरीके से इसका फाइदा हासिल कर सकता हूं या इसको करके मुझे क्या नुकसान हो सकता है कोई judgment में आपको यह नहीं लिखा होगा कि प्लेंट के अंदर क्या क्या लवाजमात है अगर financial institutions ordinance का अगर आपने section 9 पढ़ा है तो उसमें लिखा हुए है कि किन-किन ingredients को आप डालेंगे तो आपका मुकदमा बनेगा तो वो अपने प्लेंट में अपने लिखना है अच्छा वकील हर मुकदमे को हर कानून का इंजर-पिंजर अलइदा करके अपना दिमाग इस्तमाल कर लेता है फिर समझ लो कि यहाँ पर हर वक्त law moot नहीं होता रहा ना लेकिन किताब आपके मेरे अबबा जी के side के bad side के उपर S.C.M.R. अभी भी पढ़ा होता है क्योंकि उन्होंने मुकदमा जीतना है इजाज लेसन का यह फैसला आया हुआ है और आजकल इसी नौइयत के मुकदमे फलाँ आ रहे हैं फ़र इजांपल गिफ्ट के आ रहे हैं ति मलेक साब नोग पता हैगा कि अच्छा कम्प्यूटर के अंदर है जहिन के अंदर के इजाज लेसन दाता है आया फैसले इजाज लेसन आया पुछ दे यह नहीं पूछता यह नहीं करता यह आपकी तैयारी है जाजमेंट्स पढ़ने से सवाब नहीं होता इन चीज़ों को जो आपको हम यहां पे सिखा रहे हैं आपकी रोजी रोटी और आपका मुकदमा जीतना या हारना हारने का उस पे नसार है जाज को आपने वो चीज़ें लिख के देनी है कि यह है इसलिए मेरे फेवर में करो वकालत कुछ नहीं है वकालत सरफ वकालत के अंदर सबसे इंपोर्टन बंदा कौन है आपके खाल में कौन जाजी की नफस्याद को भी पड़े नहीं और राइज नहीं बंदा को आना यार नहीं यार नहीं यार नहीं नहीं आपका लाइज intentar नहीं ये वकालत में सबसे इंपोर्टन बंदा जाज़े क्यूंकि नहीं केस भी नहीं केस तो 100 पीसद हो है अगर जाज़े आपके साथ नहीं है तो जीरो है आपकी तेरी 200 पीसद हो आप जीरो है आपका दिल के अंदर आपने एक सो बहतर पर चीज़ हैं पढ़ी हैं जाज आपके साथ नहीं आप जीरो है आपका क्लाइंट ग्रो रहा हो चीख रहा हो जाज आपके फेवर में नहीं फैसला करता है जीरो वकालत को आपने इस point of view से देखना है जो अच्छा वकील होता है ये बंदा बैठा हुआ मैंने इससे वकालत का गोरी ये कि इससे कागस पे लिखवाना है कि मैं सही हूँ मेरा क्लाइंट और दूसरा बंदा गलत है बाकी कोई चीज मैटर नहीं करती इस प्रोफेशन के अंदर इस चीज से ज़ादा आप इस point of view से और आपने उसको कोई वज़ा देनी है कि वो आपके फेवर के अंदर डिसाइड करें आई नहीं कि बड़ी जोर देनाल तुसी क्या है या पंदरा बंदे साथ लेके आए है उसको अगर आप मवाद देते हैं बाई जी सुप्रीम कोट ने जज़ाद सब क्या है तुसी पाबंद दे गयो प्रेसिडेंट की जजमन्ट पढ़ने का ये फायदा है कि वो पाबंद है अनलेस वो अपने आपको अर्ग्यू करके इसमें से बाई निकाले वो उसका पाबंद है खेलना आपने उसके उपर आप ये चीज़े रेजिस्टर इसलिए नहीं बनाते है कि आपको सवाब होगा या आप बॉर्ड पढ़े लिखें और आपका बड़ा ये है मोटा घरहि tenantsकर आपके रेजिस्टर में रहेगे जाजनों नहीं देऊ गही ते जाजने नहीं कर ना कई लोग कहते हैं कि बड़ी जाजमन जी जाजने ये नहीं किया उसने इसने इस डिस्टिंग्विश कर दिया गई जॉऔ अईया जो कानून के मुताबग है इस तरह चलता है आ दूसरे लोगों से करवाएं हैं, कोई सौ के करीब हैं, यह मौजूद है, लिंक्स भी मौजूद हैं, और स्लाइड भी सारी की सारी मौजूद है, इन में से मैं आपको चंद पीछ में लेक्चर्स काऊंगा, उपर कयूम्स.com slash lectures, important है, L capital है, lectures.html, यह आप लिखेंगे, कि जर्नल कैसे पढ़ते हैं, अच्छा, आपको मैं यह बता रहा था, सॉरी, एक सेकिन के बाद इसको आते हैं, कि जी, आपने पहले पढ़ लिया, एक पार्टी ने क्या का, आपने पढ़ लिया, दूसरी पार्टी ने क्या का, उन सुप्रीम कोट आपका दावा पढ़े, उन बंद, उन्होंने का, इन जज़्जमंट्स पर रिलाई किया, आपकी आदी मुशक्कत तो हो गई, उन वकीलों ने कर दी हुई है, सारी कि सारी उस नुक्ते के उपर, आपकी जज़्जमंट सुप्रीम कोट की लिख के दे दी हुई है, उसने ये का, इसने ये का, इस नुक्ते के उपर फेवर में ये चीज़ है, खिलाफ ये, और वो पढ़ोगे कहानी की तौर के उपर तो आपको समझ आएगी, वहाँ पर आपने रुख जाना होन मैं जाज जाना, तो मैं अगर ओर्डर कर रहा हूँ तो मैं क्या करता जवाब, ठीक है, फिर आगे पढ़ना शुरू कर दें, अच्छा इस जज़्ज नहीं क्या किया, मैं सही था के जज़्ज सही था, मेरे असोशेट सहब यहां पर बीज में बैठे हूँ, और इनको काफी ज़बर्दस किसम की, और मैंने जान भूज के पचास बंदों के सामने बाइर निकल गे, मैंनों काफी ज़्यादा बोला, बाइर खड़े हुए थे, शायद करीम सहब की कोट के अंदर, मुकदमा होके मैं बाहर निकल आया, कोट किसलिए मेरा असोशेट गया था, अगर उसने अंदर जाके नहीं देखना था, शायद करीम का कोट कैसे चलता है, इंतहा तो यह थी भाई की, अब थोड़ी सी जादा होगी बेचती है, क्या किया जा सकता है, केस कॉल हुआ, फाइल लेके बाहर खड़ा हुआ था, जो मेरा सीनियर काउंटल था, जो मेरा सीनियर असोशेट था, वो नीचे ग्राउंड फ्लोर पे था, ये बाहर बैठके एक और असोशेट से गपे लगा रहा था, और मैं अकेला फाइल के बगार जजजजजजद साब के सामने खड़ा हुआ था, के जी करके, तो बात यह है, कि आपका आठिटूड आप इप्तिदा में हैं, आपको मेरे से जाधा टाइम निकालना, लगाना पड़ेगा, आप मेरे से अगर आगे निकलना चाहते हैं या कैच अप करना चाहते हैं मैं माजल के साथ आपसे मीलो आगे हूँ आपने अगर मुझे पकड़ना है या मेरे से आगे निकलना है तो मैं अगर आठ बजे आता हूं तो आपने साथ बजे आना है मैं अगर 6 बजे उठके जाता हूं तो फिर आपको 8 बजे तक बैठना होना चाहिए यह मेरे से जादा वर्क आउट करना पड़ेगा ना भई और आपके अंदर अभी इस उमर के अंदर हिम्मत है और आपके अंदर मौका है आप आपने कैच अप करना है भई यह जादू का कोई टीका नहीं अगर होता तो मेरा अबाजी मुझे लगा देते और मैं बड़ा जबर्दस वकील बन जाता है मैंने फटे के उपर से काम किया है और फिर मैं बीच में वकील बना हूं यह आप अपने जहन से निकाल दो और बात यह है कि यहाँ पे चेहरे बिखते हैं यहाँ पे एक सो बहतर चीज़ हैं सारी गलत चीज़ है फिर क्या आपने कमाना है आपने तोड निकालना है आपने अपना मुकदमा जीतना है उसका तोड ट्रांसफर अप्लिकेशन है उसका तोड जज्जमंट की भरमार है उसका तोड बेतर त्यारी है उसको किस तरीके वाँ से थोड़ा सा भागना है जिस वक्त मेरा असोशेट आएगा उस वक्त आपने मुकदमा अर्गिव करके उसको चित कर देना है। यह पंदरा चीजें हैं, बात यह है, यह सिस्टम बहुत टूटा हुआ, बहुत दो नमबरी हैं, मगर आपको जब तक आप एक्स्क्यूजस खतम नहीं करोगे अपने जहिन के अंदर से, यह पने जहिए, और इस पो पॉंट आप आप जेहने जहा ऊचाएं, मैंने जीतना हैं, इस तरीके से जीत सकता हूँ, यह मेरे साथ जजज नहीं चल रहा क्या तरीका है, लंबा करों, के मैं ट्रांसफर करमा हों, के मैं इस तरह खेल हूँ, मैं इसको judgments लाके दूँ, इसका जहिन मैं कैसे change कर सकता हूँ, अभी नहीं decide कर सकता हूँ, miscellaneous application दे देता हूँ, वो decide होगा, जवाब तो कम उसका मांग लेगा, ये करना है, वो करना है, ये गोर आप जब judgments और case law पड़ोगे, तब आपको आएगा, खेलने के लिए मैं हर दफ आप, शतरंच के अंदर हर pieces, प्यादे वगारा इस तरह चलते हैं, king यूँ चलता है, उसकी ये move है, इसकी ये, 64 squares हैं, खेलते सारे के सारे हैं, वो बड़ उसमें entire दुनिया है, लुटो असान तरीक है, उसके अंदर तुसी पेका, तो चार में से कौन सा आपने move करना है, आ अगर आपने game जीतनी हैं, और आप बड़े level के खिलाड़ी अगर आपने बनना है, तो आपने बड़े level की चीज़ें तयार करनी हैं, बड़े अंदास की गोलियां आपके पास होनी चाहिए, 7-11 मैंने देनी हैं, मेरे पास ये judgment है, फलाँ judgment के अंदर ये होता है, आपको अस service matter में उड़ जाता है, वहां से पता चलेंगे, अब मैं तो आपको सरफ basic चीज़ा ही पता सकता हूँ, बात तो ये है कि वो जो मुकदमा है, उसके अंदर आपके सवाल का जवाब क्या है, वो आपने ढूड़ना और आज की जो गुफ्त को हो रही है, तमहीद में इसलिए बार कर रहा हूँ के, आप कह सकते हैं कि वह यार आपको अच्छी इस्तमाल करनी आती है, आप पांच judgments निकल वाले दें सुप्रीम कोड की तो आप जी जाएंगे, आप वहर भी जाएंगे अगर आपने judgments नहीं निका ली जाएंगे, जज ने दूसी साइट के उपर करके, ज अगले दुफा क्लाइट नहीं आएगा, आप ने मुकतमा जीत लिया, बंदा मुशकत इसलिए करता है, judgments इसलिए पड़ता है, और ये चीज़ें जो आपको मैं वीडियो दिखाना चाहरा हूँ, एक तो है इसके अदर आप important वीडियो चेक करेंगे, how to read law journals and maintain a citation register, ये, एक आप आप ये चेक कर लीज़ेगा, दूसरा, अभी अभी हम प्राक्टिकली भी lecture भाय मुहमाद आपकी में एसी on Mars PLD के register कैसे करता है, मैं अभी भी हर शुमारा पकड़के करता हूँ और मैं आपको कस्म से कह रहा हूँ, जेडा शुमारा मैंने पकड़के Supreme Court का देखा या य मैंने ते कह देता है कि गिफ्ट दी जब तक डीटेल्स नहीं बीच में दी हुई तो खारिज हो जाएगा मुकदमा जो हम नहीं आपे करते रहें, वो सौ बिसमिल्ला मैं जागे वो पता करूंगा, विल है, मैं specific performance के दावा मैं परी चीखें नहीं कर रही थी तो पता चला जज्मन्ट सुप्रीम कोड की आगई है, कि जब तक बैलेंस अमाउंट नहीं जमा करवाएंगे पहली तरीख के उपर तो दावा खारिज, कहां पर उसने मुझे आगे जुद लगाया हुआ था, कहां पर मुझे वो जज्मन्ट मिल गी, मैंने वो जागे सेवन इलेवन की साथ दे के जमा कराई जी खारिज करो, तो जहां पर मेरी जचीखन निकली हुई थी, एविदेंस के अंदर दूसरी की निकल गी, मैंकि सिवल जजज को जाके, जब सिवल जजज को कोगा कि सुप्रीम कोड दी जजज्मन्ट है, सिवल जजज फिर एक सेंग्न के लिए तो डायरी नहीं होती, यह अगर आप मेरी फॉर एक्जामपल देखें, तो यह अबबाजी की भी मेरी दो तीन उनकी हैं, मेरी भी यह, जो A, B, C, D वाले नहीं होते हैं, रिजिस्टर, इस साइड के उपर, तो फॉर एक्जामपल मैंने, मैं आपको दिखा दा तो मैंने का यह काफी पुराना मेरा बीच में, अब तो मैं ऑनलाइन नहीं सारी की सारी चीज़ें करता हूं, वो भी दिखाता हूं, टी के अंदर, फॉर एक्जामपल, यह मैंने लिखा हुआ हर मुकदमे को एक-एक सफ़े के उपर मैंने उतार के रखा हुआ है, एक-एक सफ़ा कह रहा ह किसी को कैसे पता चलेगा, अब यह भी कोई खुदाई पावर भी होती है, जादू ही नहीं होती कि आपको एक जुमले में है, यह एक्सेसाइज करना पड़ता है, पचास सफ़े का फैसला को पड़ा, वो नुक्ता कियेगा, इसके अंदर, एक जुमले में यह मेरी एक्सेस हो रही है, यह मैंने सारी वर्जश की हुई है, यह जितने के जितने सारे यह लखे हुए हैं, मैंने यह मुकदमे जादातर पड़े हुए हैं, या उनके अंदर जिकर किया हुए, एक तो इन सारों में से मैंने पड़ा हुआ और उधर से मुझे बाकी भी मिल गएंगे, इस से क्या बात पता चल रही है? यहाँ पर कि टैक्स और पहला वाला लिखा हुआ T के साथ टैक्स वर्सिस फी दोज़ार सी एलसी वन से जिरो उसके अंदर लिखा हुआ था दोज़ार तीन SCMR का भी मुझे पता चल गया उसके अंदर उसने जज्जमन्ट के उपर लाई किया हुआ था तो मैंने वह यहां पर दोनों सामने लिख लिए और S.E.L.C. पढ़ते हैं उसने किसी और ने काम किया हुआ था S.E.M.R. के उपर था मैंने सुप्रीम कोर्ट दी भी जज्जमन्ट मिल लिए मेरा काम हो गया अब मैं S.E.M.R. पढ़ूँगा पांच और मुझे मिल जाएंगी इसी तरीके से आप आपस में जोड के करते हैं अधर वाइस बड़ा असान तरीका है कि मेरे एक मुकदमा था उसके अधर मैंने नोट बना के टैक्स वसे जज्जमन्ट निकाली चला गया बट अब हो सकता है कि मुझे मैं कभी F.B.R. का भी वकील बन जाओ और इसका मैंने तोड निकालना हूँ और मैं दूसी साइट से बीच में करना चाहूँ तो अगर इसके खिलाफ कोई है जज्जमन्ट तो मैं आगे लिख देता हूँ का अगर कोई जज्जमन्ट मिलिये ताकि आएंदा मुझे डूननी ना पड़े मैं अपने फेवर में जज्जमन्ट डून रहा हूँ तो मुझे पांच अगर अपने खिलाफ जज्जमन्ट मिलिये तो मैं वो लिख लेता हूँ भाई कागस पे शायद इसी केस के अंदर मुझे उसका तोड निकालना पड़े दूसरी पार्टी तो उठा के ला सकती है वो भी बड़ी लिखी हो सकती है तो बात यह है कि ये चीज़ें ये एकसरसाइज आपको वकील बनाती हैं आपका दिमाग चलाती रहती है केसस नहीं भी आ रहे ते तो सी वकील बन रहे हो अगर तो सी पढ़ रहे हो और पढ़ने का भी पहरा जी मुझे हर तफ़ पहरा कहते है। मैंने सब से बड़ा मैं हर तफ़े जी कहते हूं कि मेरे वालadows ने, मैं अच्छा वकील इसलिए बना कि मेरे वाले ने मेरे उपर एक रहम किया, कि मैंने उनसे जब भी कोई सवाल किया, उन्होंने का जा खुद देख, उन्होंने मेरी एक दफा नहीं मदद की, मेरे अबाजी ने, लिटर्डी और मैं मजाग नहीं का रहा है, उन्होंने बलके मेरी बेच्टी किया, तैनू नहीं आन्दा, तुझ आके नहीं पाड़ सकता, और वो ये है, ये चीज आपको अपने पर करनी चाहिए, करने के लिए तो आप मुझे उठके ये कह सेकते हैं, कि महमद भई अपने रजैसर दे कापी मैंनो दे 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 हो, या ये करके तो बढ़ वो मैं आप दूबर कोई रहम नहीं कर रहा हूँगा, अगर मैंने आपको ये सारी की सारी चीज आपके साथ शेयर कर दे, बात तो ये है, और भी मैं आपको ये भी दिखाऊँगा, फेस्बुक के उनदर भी केसे आपको मिलेंगे, और आपके वाटसाइप ग्रॉप्स भी हैं, जिनके अजज्मेंट साइट हो रही होती है, तो आपके पड़ो तो सही भई, कई दफ़ा तो हैड़नोट सी घलत होते हैं, बेशमार होती हैं, मैं फिर भी पकड़के, वो भी मैं आपको भी आगे दिखाऊँगा, कि मैं उनको किस तरीके से अपडेट करके, मैं रिजिस्टर मैंने आउनलाइन भी बनाया हुए, और उसका क्या गो रहा है, वो भी आपको मैं सिखाता हूँ, बट अभी पहली इंपॉर्डन चीज यह है, कि मिर्वानी करके, A, B, C, D वाला रिजिस्टर खरीदो, और उसके अंदर आपकी वकालत की जिन्दगी में, जो चीज आपने करनी हैं, लिखी जाओं, मगर बारा-बारा सफे नहीं कर, मेरे चंद असोशियेट इस तरीके से वेले होते हैं, कि प्टेशन चार सफे की है, मैं कहते हूं नोट्स बना के लाओ, तो वो आठ सफे के बना के ले आते हैं, उसका मतलब है तुम वकील नहीं हो, मैं उनके साथ तीन साल काम किया, अली साब ने भी वालत साब की तरह मुझे बैठ के, कभी कुछ नहीं पढ़ाया, एस्म जफर साब के बेटे हैं, मगर उनोंने उनकी एक जबरदस चीज की, उनके पास से मुझे दिन में मैंने ठारा-ठारा केसिस की हैं, सिवल कोट की मुझे ऑपर्चूनिटी मिली है, दूसरा अली साब को, मैंने अली जफर साब को मुकदमे की त्यारी करते हुए देखा, उनोंने इतनी मोटी सुप्रीम कोट की फाइल है, और यह मैंने अस्म जफर साब जो उनके वालत हैं, जो कि अल्ला उनको लंबी उमर दे, उनसे सीखा, एक सफ़े के उपर मुकदमा, कौन से पेज़ पर क्या चीज़ है, नुकते के हैं, वन टू थ्री फॉर, जजज ने मेरे खिलाफ किये, वन नुकता टू थ्री, इसका जवाब किया है, आगे जज़्जमन्ट, वन टू, यह यह सारे के सारे, सारा केस, एसम जफर की, एसम जफर साब की, पुपसूर्ती और उनका यह है, कि फाइल वगारा के अंदर, नहीं वो सारे के सारे पढ़ते हैं, documents वगारा, experience इतना हो गया, मगर उनको सारी चीज़ों का पता होता है, कौन सी कहां पे, एक दफा जबान उनकी नहीं हक लाती, और यही तरीका है, जीनियस वकील बनने का, और यह चीज़ें, एसम जफर साब ने 75 मुकदमे की हैं, बट उन्होंने रिजिस्टर भी बनाया हो, उन्होंने मुकदमे भी थी है, तियार की हैं, तो यह ability आपने अपनी develop करनी है, इस सारे वीडियो बगारा और भी बीच में बने हुएं, एक दो तीन वीडियो आपको यहां पर डेफिनिटली देखने चाहिए, और भी हाव तो रीड लाव बुक्स, इसको कहते हैं आपको फॉर एक्जामपल मेंबर और कुबला भी लगाओ, हाव तो रीड जज्ज्मंट्स इन लाव जर्नल्स, यह बहुत इम्पॉर्टन्ट है, यह अगर आप इसकी स्लाइड बगारा भी हैं, फेस्बुक के उपर विडियोज भी मौजूद हैं, कि आप इसमें से नुक्ता कैसे अख़स कर सकते हैं, उससे ज़्यादा कि अगर आपके खिलाव सुप्रीम कोड की जज्ज्मंट आ गई है, इस पे हमने लाव प्रेसिडंट का एक लेक्चिर देना है, मैंने अपने दोस्तास नियूसफ शाह साब से काया, कि वो आके लेक्चिर देंगे, सारे मैं नहीं दे सकता, इसका भी लेक्चिर आउनलाइन मौजूद है, कि सुप्रीम कोड की जज्ज्मंट आपके खिलाव आ गई है, अब उससे बाहर कैसे निकलना है, अगर करके, आप कह सकते हैं कि मेरे केस के अपर तो ये लागू ही नहीं होती, मेरे फैक्ट्स फरक है, आप कह सकते हैं कि जी मेरे पास ये तीन जजज्ज्ज्ज्ज्मंट आप मेरे पास पांच है, या आप कह सकते हैं, मेरे पास यह तीन जख्यांच मेरे पास लेटेस जजमेंट है तीन जजजस की तीन जजजस की तो हज़ेटर होएगा statewide चलेगा नहीं अधरवाइस तुसके कहा दे होगा काफी बंदे कहते हैं, यहार मैं हार गया Supreme Court की judgment आ गई है बट बात यह है कि कोई ना कोई चीज होती है अब मैं आपको एक example दे देता हूँ जिसमें मेरी कमी और स्याद मेरे वालत साब की और जैसे शायद वहीद साब थोड़े से मुश्किल जा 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 बर बहुत अजीम जा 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 कानून जानते हैं मैं गया जी मुकदमे एक उपर मैं गया जी मेरे पास यह Supreme Court का फैसला आया है सौ फीसद है मेरा मैं जीत गया बीच में सारे का सारा 12-2 का केस था 12-2 CPC का सो मैं गया जी मैं सौ फीसद जीत गया कि आपेस सौबह कार जानते है को सघ्ध बहीत समय ओंस इचनि मुझे लेटे में दावे जाजमीं मैं है जा मियरे पास 3 सॉप्रीम कोड की जजमीं का का यदिन हा य2000 आका नहीं कांसल जाहीं है इस स्या है कि इसको कहते है सही कह रहा होगा मैंने जाके देखा तो सागिम निसार साब की एक जज्जमन्ट थी उन्होंने व्यूट सारे का सारा उल्टा कर दिया हुआ था वहाँ पर मेरी टांगों में से बीज में अभा निकल गी कि हैं मारे गए और अबाजी का देखे जो जाज है हाई कोड का और उसने भी अपना किया हुआ था वो अभी भी फॉर एक्जांपल मैंने कल अरग्यू किया शायद वहीद साब के पास उन्होंने पंद्रह आंगल से क वो अगर कर सकते हैं आपका ख्याल है कि आप नहीं करेंगे और आप वो जाएंगे तो बहुत मुश्किल है इंपॉसिबल है सो इंपॉर्टन चीज़ मैं यह बता रहा हूँ शायद वहीद साब का जो बड़ा पाना मेरा बच्पना यह है था कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यह है यह काफी है वो अप्टू डेट थे मैं नहीं था वो हाई कोड का जज़ जै मैं नहीं हूँ और वो इसके उपर अ का मसला है अप्टू डेट नहीं रहोगे तो बहे लेओ तो फिर यह कह रहा हूँ और खास तौर पर एक चीज़ आप यह देख लो यह आपके पास जो मुकदमा आता हो पहली दफ़ा नहीं आता या तो होना कि आप पहले बनीन और अच्छान के अंदर यह और आपका इलेक्षिंट परिशन का कानून अगर नहीं पड़ाओगा तो बड़े बढ़े वख आउमध खान साथ की एक परिटिशन इस चीज़ के वपर हुई कि फ़लां जज़ज्वन्ट है खारएज हुई हुए है मेरी भी हुई हुई है उनके साथ ही हम सुप्रीम कोड में के सु क्वालिफाइड था यह था नहीं सब्सक्राइब जो लोग फिडूश्री में चलती है वो नहीं चलेगा जो हाइड कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में लगती है वो लगेगी तो अलेक्शन पॉटिशन अच्प्टेट हो नहीं यह दिरूस्त नहीं है जफर इकबाल जगडा का केस है और में सुप्रीम कोर्ट में 15 और भी केसिस का रहे हैं ओथ कमिशनर का वर्ड वहां पे इस्तमाल किया हुआ और वो मैंडिटरी रिक्वायर्मंट है रिटन सेट्मेंट्स वगारा में नहीं होती शाहिए जमील साब की लेटेस जज्जमंट आई है इसके उपर हम अल उसमें उनोंने ये लिख दिया हुआ है पाकिस्तान के पंजाब के अंदर ये तरीका नहीं था सिंद के अंदर था कि वो लिखता है कि ही वाज रेकिगनाइज़ बाइमी फलां फलां बंदा अपेर बिफोर मी आइडेंटिफाइड बाइमी उस साथ तक आप दिरूस कहा र हुआ है उन्होंने यहां तक कहा है कि यह लगता है कि साइकलो स्टाइल है कि बैट के हैं वे नाम भर देते हैं ना चेक करते हैं और यह कर देते हैं यहां तक यह बीच में चीज़ें वगरा हैं आप अप टू डेट अपने आपको रखेंगे तो होगा खार यह इसके पर का साल आपने किस तरीके से सеть अब करने है? किस नौइएत के चेमर में जाना है? किस नौइयत की वकालत आप में बीच में उसके उपर focus करना है अगर आपकी family में कोई वकील है तो उसके साथ शुरू में काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए client कैसे हासिल करने क्या आपको किसी area के नदर specialize करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए कैसे आपका सफारिश के साथ जाएं कहां पर जाएं ट्राइल कोट में जाएं बड़े chamber में जाएं छोटे chamber में जाएं स्यासी chamber में जाएं यह सारी चीज़ें डीटेल में बात की हुए है विडियो यह जरूर देख लीज़ेगा अच्छा हाव टू डू डीपर रीसर्च तीन चार आपके हैं पाकिस्तान में अगर आपको authorities नहीं मिलनी तो जो बड़े वकील है वो AIR के उपर रलाई करते हैं कोई AIR बता सकता है क्या बला है all India reports are के अंदर आपको इंडिया में बहुत हमारे से बेतर किसम की law डिवेलप हुआ हुआ आई आइर्स में से बहुत मिल जाए हौल्जबरी law अमेरिकन जूरिस्पूरून का तो शशका ही है वो फिर भी मैंने इसमें थोड़ा बहुत कवर कर लिया कि कैसे कर सकते हैं गर बह आई आइर्स और उसके अंदर आपको खेलने की अभी जरूरत ही नहीं हाई कोट के लेवल पे शायद नी इंडिया आप क्या हो जी हौल्सबरी में ये लिखा हुआ हुआ है उन्होंने जी हौल्सपूरी अमेरिकन जूरिस्पूरून्स में ये लिखा हुए वकील सब हम ला सो ये देख लीजे इसके साथ साथ बुक्स तो इंप्रूव यू इन दे लीगल प्रोफेशन उसके बारे में हैं मुक्तले फ्लाव करके अब आपको मैंने बैसिकली दो चीजें दिखानी हैं आपको पस मोबाइल पड़ें हैं अब किसी नुश्दे के ओपर पाकिस्तान और इंडिया करा जिजो झोनों में भी खरक आ रही हैं पर पाकिस्तान के लाव भी पतार आपको नहीं पता हैं की बोलने से पहले सोच लिया करो नאीं मैं आपको वैसे नहीं कहा रहा है बर बात मैं आपको यह बता है और मेरे में बहुत घल्ती थी और शायद अभी भी हो जाती है कि मैं फिर भाह में जाया की क्या देता है जा जाया साइट ते चला गया हर चीज को जो अच्छा वकील है वो नाप तोल के बोलता है आपने जाज के उपर एक सो पतर चीज़े लगा दी कई दफ़ा मैं खुद पहुंगी आमार के जादा बोल दाता हूं तो जाज तो उसी नुक्ते के उपर किसी और डिरेक्शन में चला जाता ह होते हैं किसी मैंनों रिलीव दे रहा सी ओ नहीं जी एवी एदी इस तरीके से अच्छा मलक साब इस पे तो यह जजमन नहीं है मैं गया जी मेरा केस तो यह हुद ही करके अपने पाउं पर कुलहाडी माल लेता हूं क्या नहीं कहना वो भी इंपॉर्टन है वो भी ही का वेटी आपको उळर से पता चलेंगी के केस लOS है कर अपने अपने मोबाइल्ट को ली और इसके अंदर एपल किस के पास है अपर इसके पास और और आपल किसी के पास है आप फिर अप प्र अपने तूसरे वाले स्टोर पे जाओ बागी जतने हैं एंड़ुर्वड क तो होगा गूगल शीट्स खो ले लिए लगता है आप सारों ने इंटरनेट कनेक्ट किया हुआ तो मेरा भी नी बीच में चल रहा है बैग यह अधर सारा हां यह मैं पताना नहीं चाहता आपको बीच में आपकर मेरा भी बैठ जाएगा बीच में इसारे का अभी स्वरी यह बीच में बैठा हुआ है अखर बताना मैं आपको यह चाह रहा हूँ वेडियो जो अलड़ी इसके उपर मौजूद है यह करने के लिए गूगल शीट्स एक मोबाइल के इंदर डिवाइस है इसका फाइदा यह है कि एक डॉक्युमेंट आप बना लेते हैं अथारिटीज का आप रेजिस्टर ऑन-लाइन फाइदा इसका यह है कि यह बली चीज मेरे लैप्टॉप के अंदर भी मौजूद है और अभी एक सिंद खुल जाता तो मैं देखता है यह मुझे डर बड़ा लगता ऑन-लाइन के अपर कोई गल्फरेंड का ही ना कोई आया बीच में इसके अंदर मैसेज बगरा तुम सारों के सामने ही ना पकड़के महलो डार्लिंग यह वो सारे गा सारा तुम एस वस्त में बड़ा ड़दे ड़दे खोल रहा है तो करो ना या बीच में इसलिए मैं किया रहा हूँ सारे गा सारा खोल के मैं बीच में सारों कर रहा हूँ तो कुछ पता नहीं है तो अगर यह खुल जाता तो मैं आप तुमाम दोस्तों को बीच में बता दूंगा देखो इसका गूगल शीट्स की जो आप अप्लिकेशन है ना आप इसके अंदर इंस्टॉल कर लो अगर आप अपा गूगल का अकाउंट है उसके साथ लिंक हो जागा फाइदा क्या है गूगल शीट्स का कि उसकी एक स्प्रेड शीट है उसके अदर आप एक अपना अथोरिटीज का रिजिस्टर बनाएं एक फाइल बनाएंगे अथोरिटीज का नाम रख लो या साइटेशिस रख जो भी फाइदा क्या है कि मैं अगर हाइप बैठा हूआ ना और एक वोगल शीट के उपर आटोमाटिकली अपड़ डेट हो जाएगा मैं उसको अपने मोबाइल से भी देख सकता हूँ घर मेरे लैप्टॉप पे भी अपडेट हो जाएगा मेरे घर वाले कंप्यूटर के पर भी अपडेट हो जाएगा और दफ्तर में भी हो जाएगा और मैं अगर चापना भी चाहूँ तो वो चापके भी सारा आजाएगा ये चीज ऑनलाइन रिजिस्टर का फाइदा ये है आप फेस्बुक देख रहे हैं या वाट्साइप देख रहे हैं किसी ने जज्ज्म अब इस हद तक हो गया है कि मैं अपना रिजिस्टर अपडेट नहीं करता हाथ से बाठके मेरा ज्यादा थर ऑनलाइन के उपर मैंने बीच में रखा हूँ जो जज्जमर्ट मैं डालता जरूर हूँ बट वो ऑनलाइन पे डालता हूँ उसका फाइदा क्या है कि रिजिस्टर केंदर मैं लिख लूँ या कागस के उपर कर लो तो वो सारे का सारा मवाद मुझे अवेलेबल होगा इसको कहते हैं क्लावड कंप्यूटिंग के आपका डॉक्यूमंट असमान केंदर होता है उसको आप किसी जगह से भी बदल सकते हैं घर भी बदल सकते हैं तो आपको यह पता चल जाएगा ठीक है यह इसके उपर देख लिए जाए अब दूसरा चीज आपके सामने मैंने यह चेक कर आनी एक तो है मैन्यूल यानि के हाथ से एक है कंप्यूटर के उपर यार कोई बंदा बैठा हो यार कोई मेरा इंटरनेट ही चलवा दो यार कार् यार यह देखें यह सारी कि सारी मेरी जितनी जाजमंट्स हैं और देखें मैंने किस तरीके से इसको ऑगनाईज किया हुआ है कि अद्मिनिस्टेशन ऑफ जस्स जो बेसक प्रिंसिपल दाफ जस्स आप सारे एक एक सफ़य पर लिखा हुआ है एक एक जुमला सरफ और उसके सामने जितनी judgments हैं copy paste भी अगर करनी पड़े तो यह कर दो और यह देखो यह मैं यह चीज अपने मैं mobile से भी खोल सकता हूँ downside इसका नुकसान यह है कि अगर net नहीं चाल जाते मैं वेला इसलिए मेरे पास यह भी ability होनी चाहिए कि मैं हाथ से कर सकूँ ठीक है यह अगर आप देखेंगे तो यह तकरीबन मेरे पास यह मैंने I think 5000 तक तो हूँ मैं शायद and और यह judgments कई मैंने copy paste की हुई है इसमें से बट और किसी ने अगर research की हुई है हर नुकते के उपर जमा करके और क्या है area कौन सा है evidence law secondary evidence उसके उपर यह judgment यह सामने लगी हुई है और इसको जाके मैं देख लूँगा जितनी मेरी मुशक्कत की हुई है यह सारी मैनेज़ पंचायद क्या है family law क्या है हाँ दूसरा इसका फाइदा यह है वो भी आपको तो तमाम दोस्तों को बता दूँ कि दूसरा इसका फाइदा यह इसके अंदर करने का यह है search आप कर सकते है verification of election petition मैंने देखना कर मैंने verification लिखा है signing verification यह भी आ गया और भी मेरी जितनी मैंने चीज़ें लिखके लगाई हुई है mode of verification of petition 2016 cmr यह उपर देखे जो word आपने लिखा हुआ लिखें तो you can search हर जगा के पर यही चीज़ चलो यह सारी की सारी चल रही है यहाँ पर आपको end में जा के दिखाता हूँ जो सारे के सारे है कोई एक क्या मतलब अगर कही से मिल रहा तो copy paste कर लो गोंद के साथ नहीं type कर के कोई बंद होएगा कि की कर रहे हैं सी मैं mobile तो पाड़ के ना मैं चेपी लगा ही जा रहा है कि मुहमद साब ने क्या थी कि copy paste करना तो मैं copy paste कर रहा है अच्छा अब यह चेक एक चीज़ आपको यह दिखानी है यह वाली जो judgment है ना यह चेक करो मैं कर रहा हूँ अपने इसके अंदर mobile के अंदर यह जो citations है यही चीज़ मेरे mobile पर मैंने खोली हुई है अब मैं यहाँ पर इगांपल बैठे बैठे मुझे judgment पता चली है कि हदूद laws यह कौन सी कोई कोई एक नुकता देख लेते हैं यार पर्ता नशीन लेड़ी पर्ता नशीन लेड़ी बड़ी इंपॉर्टंट चीज़ इसके अंदर यह आँ पे करके क्यूंकि पर्ता नशीन लेड़ी को हमारे करून ने उठा के इther बीच में रग दिया हूँ है आपने बीज में उसके अंदर कोई दावा पच्चे साल पुराना आपका कोई है प्रॉपर्टी वगारा उसको आपने चैलेंज करना आपने जादू इलफाज इस्थिमाल करने हो जी बीबी पर्दा नशीन लेडी थी ते और नो ते पता ही नहीं एगा सी की हो रहा है सारे का सारा और पच्चे साल पुरानी जमीन उख चोके आपके वो पर्दा नशीन लेडी को पकड़ा जाते है को तो कहें कि पर्दे वाल ये मैते नू वेखिया भी नहीं यार अब पर्दे लना लेगी सी मैं केड़ी और नू कर लिखा हो जाते फिर तेरी बेगम नू विकर करन पर्दा नशीन लेडी मोबाइल पर मैंने अपने यहां पर अड़ किया थे और अधर आ गया और मेरे घर वाले कंप्यूटर पर भी आ गया और मैंने इसके उपर जो जज्जमन थी पर्दा नशीन लेडी के उपर ही इस किताब में मैंने देखिए पीलडी 2020 सुप्रीम कोट पीलडी 2020 338 अब देख वहां पर मैंने टाइप करते हुए ना गलती कर दी पीलस लिख दिया पीलडी लिखना था तो अब मैं यहां पर बैठके अपने कंप्यूटर पर बैठके इसको ठीक कर लेता हूँ और वो मेरे मोबाइल में भी वो चीज ठीक हो जाएगी तो एक रि तरीका है कि अपना रिजिस्टर मैं तो आपको सिजेस्ट करूंगा वैसे इफ्तिदाग किंदर आप बेशक हाथ से बनाए हाथ से लिखी हुई चीज चीज असानी से आजए थी मेरी नजीक तो दोनों करें मैं छे महीने के बाद बैठके दोनों को आपस में कंपेर भी कर अगर मैं किताब किताब चे वगारा अगर कॉपी पेस्ट कर रहा हूं तो मुमा नेट से उता रहा हूं तो इस पर डाल लेता हूं अगर किताबें खुली हुए तो रिजिस्टर के उपर लिखने का मुझे इवन अधर वाई शौक है उसका जादा आपको फील होती है कि तो मुझे कहा था है यार महमध यार वो के इसको कहते हैं वो लिखा वाना company's ordinance के अंदर के undertaking जो है उसको अगर बेचना चाहे कोई company तो general तो general के इसको कहते है हाऊ उसकी meeting होनी चाहिए और यह वो के डिज़जमेंट है मेरे सामने यह था मैंने इसमें खोडने की मैंने इसके नहीं नोट की है, मैंने केस किया हूँ एसक्यू पर, और मुझे मालूम है, पताना आपके सामने फोन के ओपर कॉल भी ये लिए, कि वो अभी भी कानून कर रहे हैं, शौक से आये हैं, वो गुटने नहीं चलते सही तरीके से, नहीं, उनके गुटनों को तालिया बज़ा रहे हैं, और मैं तुम्हें बता रहे हैं, यह देखो, वकालत का बड़ा पन और यह है, कि मेरे अबाजी, जब उनका मुकदमा जिस हफते सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगा होता, उनकी तबएद खराब हो रही होती है, और जिस लगा होता है, वो दफ्तर आ रहे ह जाती थी, मगर वकील की, आपका प्रोफेशन आपका एक लेवल की परेश्क होता है, आपकी बीवी सर भी अब बीवी बच्चों से ज़्यादा भी आप करते हैं, क्योंकि इसको टाइम और डेटेकेट करते हैं, बीवी बच्चों के पास भी बेठे होते हैं, तो आप अप आपके यह आपकी लिटर्ली फर्स्ट वाइफ बन जाता है, यह प्रोफेशन अगर आप इसके इंदर प्रोपर्ली डेडिकेटेट कर रहे होते हैं, बीकास आपका जहन उसके उपर ही होता है, मेरा सुबह मुकदमा लगा हुआ है, मैं नहीं मुस्कुरा के बीवी से मिल सक ना मैं बात कर सकता हूउ, ना मैं कर सकता हूँ किदर जा रही है, मैं मुकदमा भी कर रहा हूँ, कॉल करते हैं कि जी खाने पे जाना है या मुझे इदर से ले लेना मैं रहां मेरे नहीं की तालोग कम करने देवाने नो एक करने दो यह वगारा विक्स आपका यह सारा आपका जो है अपना जहन आपकी वकालत 90 पीस्त आपके सर में मुकदमा अगर मेरी तरह आप कमजोर हो पीच में कि आप से नही प्रॉपर्ली आर्ग्यू किया जाता तो मैं उसकी तैयारी करके जाता हूँ अपने जहन में जइब पूछेगाथ मैं एक अमांगा एक अज़दा जोछेगाथ 沒事 खते हैं अज़ Corey इंगी कामांगा एक अमांगा एक अनले पूछेगाथ मिरे जहन में सारह का-सारा किया हुआ है और तैयारी है मेरे पास ताके वो कुई पूछेगा तो मैं फिर हखलाओ ना आप अपने आपको ज़ादा ज़ादा सोच के अपने आपको कमजोर भी एक तरीके से कर सकते हैं कि बहुत ही ज़ादा सोच के सिद्धा सिद्धा मुकदमा तो यह भी पुछ लेगा, यह भी पुछ लेगा, यह भी कर लेगा, इस तरह ली इतना भी अपने पर प्रेशन नहीं डाला लेकिन यू हाव टू बी रेडी इन यूर माइड जो कमजोर मैं फिर कह रहा हूँ के आग्यूमेंट्स वगारा के अंदर एक तरीका आपका सक्सेस का ये होता है आप किताबें वगारा इस पर परड़ेंगे के यू इमाजिन यर्सेफ सक्सीडिंग इन यूर हैड कि जाज मेरे से ये पूछेगा इस तरह करके होगा और अमूमन वो चीज़ें उस तरीके से अगर आपने प्रेडिक्ट की हूए ये भी पूछ सकता ये भी पूछ सकता माठा वकील वो होता है जो चले रीसर्च करके एक जज़मन भी निकाल ली और वो एक गोली है लेकिन जज़ कंदर नहीं है अगे बोलो आप कहते हैं जी मेरे काल तो सौ फीसद था वगारा जज़ मानी नहीं रात मैं क्या कहूं आगे करते हूँ खारज आपने सोच के खेल के ये सारे की सारी चीज़ नहीं होती है जाज कोई ऐसी मूव कर देता जिसका आपके फरिष्टों को भी नहीं बीच में पता था तो आपकी हाजर दमाग फॉर एक्जामपल ये किदर गया यार मेरे अगें जो तुमने आर्यों किया था इसको मैं इसलिए बीच में करके वावा इसकी कर रहा था और अभी भी कर रहा था मैंने इसको गूगली मारी तो एक हद तक मैं सक्सीड किया बट उसने आगे से मुकमल तोर पर जवाब दिया और ये हाजर दमागी 20 साल के बाद नहीं आती कहीं को बड़े बड़े आपको माठे वकील मलेंगे काफी मुकuju पाता हो क्योंकि मैंने काम किया उनके पूरिश्टों को भी नहीं पता उनकी डिगरी है, पीएजडी भी डॉक्टर करके आया है, बड़ी बड़ी पीएजडी भी उसके पास है, लेकिन अगर आगर आपको CPC आती है और उसने नहीं पड़ी भी, तो दुसी चित कर दोगे, तुसी तो फलाँ ओर्डर कहा दोगे, आप लेकर भी भी होगा, किताब लेकिया होना, CPC, ये CPC नहीं, CPC ये CRPC लेकिया हो, ये करके नहीं पर हो रहा हो तो आप नहीं चीज़ों में भी खेल लोगता है, समझा फिर ये रहा हूं, आपके सामने ये ओनलाइन जो रिजिस्टर है, एक तो आपको ये पता दिया, क्यों आप करेंगे, आपको आप इ इसमार लोगों की वकालत चलती है, मैं अच्छा, पाकिस्तान लौस साइट के पर जाने का, ये क्या कौन सी किताब है, कोई बिता सकता है, ये आपकी बाइबल है, इसके उपर अगर आपने, पाकिस्तान के तरह कर आपने रिसर्च करनी है, आपको पास ये किताबें नहीं ह इनको आपने हाथ नहीं लगाया, वो आपनी वकीर, ये क्या है, PLD नहीं है, ALD क्या बला, PLD और इसमें क्या फरक है, तो वो तो PLD में भी होते हैं, Statutes नहीं होते हैं, ये PLD के रिसालों के अंदर, जो Head Notes हैं, उनका मज़ू है, और इनके अंदर करने को तो आप PLD भी चानना शुरू कर सकते हैं, सीमार भी चानना शुरू कर देते हैं, वकालत, एक हद तक Head Notes गलत चीज़ हैं, अगर एक हद तक important भी है, कि इसके अंदर आप अब्तदा में अगर आप देखें, तो यहां पे मुख्तलिफ कवानीन और मुख्तलिफ एरियास की Headings दी हुई है, और उस साल में उसके बारे में जो भी Judgment आई है, वो लिखी हुई है, आप Library जाईए, और अगर आपने रिट के अंदर देखना है, Disputed Question of Fact या जो चीज वगारा भी, उसके उपर आप हर साल का वो W वाला एडिशन या जो भी है, इसके पांच इसे हैं, यह सारे के सारे रखे में, वो खोले, और रिट में फरोलना शुरू कर दें, एक तरीका यह होता है, कि रिट की किताब पकड़ लो, और रिट की किताब के उपर, उसके अंदर आर्टिकल 199 के नीचे जो कॉमेंटरी है, वो पढ़ना शुरू कर दे, उसके लिए काका खेल अच्छी है, चांद आपको किताबें काफी अच्छी मिलेंगी रिट पे, मगर आप टू डेट वो नहीं होती, वो 15-15-10 साल आउट अफ डेट होती, नहीं जज्जमंट आपको नहीं मिलती है, तो अगर आप हाई कोट के में शायद वहीद के पास पेश हो रहे हैं, तो फिर ये फरोल के जाओ, क्योंकि उसको नहीं वाली पता होगी, और उसको नहीं वाली इसलिए भी पता होगी, कि वो जो आप से मैं exercise करवा रहा हूँ नहीं रिसाले पड़ो, SEMR पड़ो, मेरे नजदीक अगर आपने करना है, शायद SEMR से भी ज़्यादा, SEMR के अंदर ज़्यादा तर स्यासी आरी होती हैं, बीस के अंदर से शायद पांच होंगी, आपकी आम तार की वकालत की, और जादा तर वड़े वड़े वकीलांती होंदी हैं, हमारी रोजमरा की वकालत की आपको कम मिलती हैं, उसके लिए आप CLC, YLR आप पढ़ें, Civil Law Cases, Monthly Law Digest, M.A.D. YLR, Yearly Law Reports, ये चीज़ हैं, अगर आप फॉर एक्जामपल, अगर आप बड़े जबरदस्थ हैं, उसमें, कॉपरेट अगर आपने काम करना हैं, बैंकिंग का, CLD, PLD के अंदर बड़ी बड़ी चुन के जबरदस्थ जजजमंट्स आती हैं, PLD के अगर आप शुमारे में आपकी किसी की जज़मंट आती हैं, तो जजज उसको ज़्यादा बड़ा किंसिडर करता है, बाट उन्हें ज़्यादा तर सियासी या जो ज़्यादा बहुत इंटरिस्टिंग होती हैं, ज़नरल प्रिंसिपल्स पे इतनी ज़्यादा कम मिलती हैं, आपको मैं तमाम दोस्तों को रेकमेंट करूँगा कि CLC और YLR अगर आप इप्तिदा में देखें, बिकास उसमें शुफे का दवा, सूर्फर स्पसिविक परफॉर्मांस, सादे सादे, फॉजदारी के लिए कौन सा एक अकेला शुमारा है, PCRLJ, वो पकड़ें, फॉजदारी अगर करनी है, उसके मताबग अगर लिस्ट नहीं बनाई हुए ते बहे ले हो, कहां से पता चलेगा, कौन सी जज़्जमंट है, फिर ये कह रहा हूँ कि ये चीज़ें, आपकी रोजीर और रोटी से वाबस्ता है, वो आप अपडेट करते रहेंगे, अपने आपको पूछते रहेंगे, कि अच्छा यार ने टोके दनाल कीता है, एह है, इसका डिरेक्ट फायर, इसको अट्रिब्यूट नहीं हो रहा था, तो इसको ये, यहाँ पर ये चूट मिल गई, इसको ये हो गई, वो फैक्ट साब, वहाँ पर शायद एक जुम्ले से जादा आपको लिखना पड़ें, फाजदारी का मुझे उस दिन पूछ लेना चाहिए था, बैरिस्टर सल्मान सफदे से, कि वो रिजिस्टर कैसे मेंटेन करता है, मगर लिखोगे, अपने कंप्यूटर में इदर वाले में भी डालोगे, कि नेरा सारा कुछ कंप्यूटर पर नहीं जाला, यह वाला सबसे इंपॉर्टन है, इसमें जो चीज नहीं आ रही है, उसके लिए फिर आपने यह वाला कंप्यूटर रखा हुए, तो यह वाली चीज़ें आपके लिए करना बहुत जरूरी है, यह करोगे तो फायदा होगा, खर अब यह होगे, आप देखते हैं, पाकिस्तान लॉसाइट खुलती है अगे नहीं, इसके अंदर यह जजज्मेंट्स तो आपको मैंने दिखा दी, आप, वकील को एक स्टैनो भी होना चाहिए, वैसे बाइद होए अच्छा, अब बाची मेरे स्टैनो के बगार फंक्शन नहीं कर सकते हैं, अभी भी एसोशेट्स को बुलवा के टाइप वगारा करवाते हैं, सामने बैटके यह कर रहे होते हैं, और उनके कंदे को बैटके, जजज रह चुके हैं, वह उनके स्टैनो वगारा हुआ करते हैं, मेरा उल्टा सिलसला है, मेरे हाथ से चीजज गुजरती है, वो मेरे से ज़्यादा मुकद में भुक्ताथ सकते हैं, एक इसको डिक्टेशन दे दी, एक इसको डिक्टेशन दे दी, अगर स्टैनो, बट मेरे नजदीक, आपको इफ्तदा के अंदर सारी चीज़ें अपने हाथ से जब तक नहीं करोगे, तबे ले ओ, माइक्रोसफ वर्ड इस्तमा पर इसको बाइज भी आना चाहिए, इन पेज की चीज़ है, उर्दू का जो वर्ड प्रसेसर वगारा है, वो भी आना चाहिए, अगर खास दोर पर आपने अगर मुफसिल के अंदर अगर आपकी प्रैक्टिस है, और आप लाहर से बाइर अगर प्रैक्टिस का रहे हैं, औ उर्दू में आपकी सारी चीज़े होनी है, तो फिर अंगरे माइक्रोसफफ वर्ड के अंदर तो नहीं लिखा जाने लगा, अगर तुझा लगता है कोई लग जया तो हो गई है, अभी कुछ चंद हफते पहले तेरी या तेरी होने वाली, कभी तु पर्दा नशीन वीवी खुलनी रहा और वो ही मेरा प्रूफ साबित करता है कि पाकिस्तान लॉसाइट अगर ना खुले तेरी वकालत हप नहीं हो जानी चाहिए, मेरे पस मेरा रेजिस्टर मौजूद है, यहां पर हमने फॉर एक्जांपल अगर रिकॉर्डिंग ना हो यह भी लगाया हुए, यह जीज है, किताबों से अगर आप दूर भागते हो तो फिर वकालत ना करो घर जाओ, बात यह है, अगर किताबे नहीं खोली, स्टाच्यूट अगर नहीं खोलना, तो वकीर नहीं बनना तुमने, सवाल ही नहीं पैदा होता, किताबे पढ़ने की आदत नहीं है लड़के को, मुझे हर दफा बड़ा होता था मलक साथ, अबाजी जो मेरे हैं, उनका इस अब होता था कि अबाजी करा आके भी किताबा पढ़ देने, नॉवल, जेम्स एडली चेस के, जेम्स बॉन्ड के, यह वो, मैं जी हैं सारा दिन किताबें पढ़ते रहें और आके यह भी, किताब बात यह है, और आपको मैं अभी आतिंग करने हैं, आज हमने जनरली बीच में सारी बात करने हैं, जो आपके लिए स्लाइड बनानी थी, वो विडियो तो मैंने तक्रीबन सारे आपको यह दिखा दी हैं, जहां पर अवेलेबल आप देख सकते हैं, बहुत आपको मवाद य निरी वकालत करने से वकालत आपकी नहीं आती, अगर बोलोगे नहीं दोस्तों के साथ, तो जबान नहीं चलेगी, अगर आप वाल फ्लावर, लोगों से अगर घुलो में लोगे नहीं, तो किसी को पता नहीं चलेगा, कि फलाँ जगा ते मुंडा बैठा है, तो वकील है औ नजर अगर नहीं आओगे यूनिफॉर्म के अंदर प्रॉपर्डी ड्रेस्ट वगरा तो तो कहेंगे माठा एगा यार कि यह नहीं करेगा, बुरी हालत में नजर आओगे तो नहीं देंगे काम, अगर सीधा सा उटके मेरे असोशेट और मेरा काम करके तुम जाके घर में विस्तर में सो जाते हो और अगली सुबह फिर उटके आके मेरे पास बड़ी मुशकत कर ले तो मेरे चेंबर में, तो वावा तो मेरी होगी, तुम्हार तुम्हें किसने क्लाइंट देना, तुम तो किसी को पता ही नहीं कि इस जमीन के उपर तुम एक्जिस्ट भी करते हो, इस प्रोफेशन में मार्केटिंग भी बहुत इंपोर्टन है, फेस्बुक के उपर अगर आप कानून की बात नहीं कर रहे हैं, आप टिक टॉक कर रहे हैं, तो बावजूद इसके कि वो बीबी जो टिक टॉक वाली थी, मेरे पास बीच में आके नहीं सर इसे बड़ी बिक रहें क्योंकि आपकी अगर रेपिटेशन आप अपनी खुद मुखाल की कर लें तो इसको मज़ा आता होगा, जरूर उसकी उसकी चॉइस है, मगर उसको बहुत अर्सा वो सोबर वकील नहीं समझते रहें, बहुत जबर दसता है, वकील वो, और नई मुखारी का, इसकी जो वगारा जो हमारा ये था, वो तो चलता नहीं था, बट सबसे जबरदस्त, नई मुखारी सब इसलिए थे कि वो मुखाल में रिलीफ ले जाते थे, आप में जो अबिलिटी है, मैंने फिर आपको कहा, आपने सीखना ये है, कि उस बंदे से अपने फेवर में कैसे लिखवा आपकी जो अबिलिटी है, आपकी जो कमी को ताही है, उसको इस्तमाल करके आप बेतर से बेतर वकील बन सकते हैं, मेरी एसोशियेट, सिवल कोड की जो इंचार्ज हैं, मैडम हिना, उनको हर दफा मैं उनका बीच में जिकर करता हूँ, उनको अच्छा लगता होगा के नहीं उनको मैं प्रॉबली अपना सोशियेट शायद इप्तिदा में ना रखता, बहुत धीमी हिजाब, बोला नहीं जाता, को उर्दू मीडियम, बहुत पतली अवाज, बहुत धीमे अंदास के अंदर, और गुफ्तबू में ऐसाट के नहीं हैं, मेरे साथ नहीं चलेगा, उनक उसने अपनी मेहनत के साथ किया है, अगर आप फीमेल होना, या आपका नरम होना, या आपका नरम आवाज होना, या आपका करके, आप मेहनत के साथ मेक अप कर सकते हैं, ये फिल्मों वाला नहीं सलसला, यहाँ पर वकालत नहीं होती, कि जद साहब, और यह बड़ी तक्री दो जमाज, दो बटा कहा रहा हूं, दो बटा, दो multiply by two भी, दो जर्ब, दो भी चार ही होंदा है, but दो तीन तरीकों से आप चार करवा सकते हैं, और चार भी हो जाता है, but यह पताना में यह चार हो, अगर वो कर सकती है ना, तो कोई भी कर सकता है, अगर मैं बीच में बोलने म सो वाट, आपको अपने आपको देखना पड़ेगा, आप जिस जगा के ओपर खड़े हो है, वहाँ से आपने कैसे काम करना है, और जब इसका सवाल मैं आपको नहीं दे, जवाब का जवाब मैं भी नहीं दे सकता, आपने अपना खुद रास्ता बनाना है, और भूक के बड़ा जुलम हो रहा है, बच्चों का अब हाई कोट के लिए जब लाइसन्स बन रहा है, बच्चों के साथ बड़ा जुलम हो रहा है, बच्चों के साथ लॉग आट में हो गया, एलल भी पास करना बाद उसे बच्चे नहीं हैं, शादी भी हो गई है, बच्चों के करो वट मैं आपके सामने बार बार यह कर रहा हूं कि भाई आप में से और मैं बड़े शौक से यहां पर पढ़ा रहा हूं बिकुस मुझे आप सारों में माशाला स्पाक नजर आ रहा है बिकुस चार पांच चीजें वगारा मैडम का मैडम नहीं बोला करती थी अब तीसरी किसी दफा गारे हुए थी भाई ने गुलें मैने ँमानीं फिर भी मेरे साथ बीच में किया वहийदर ड्राफ्ट की थी आप में से किसी भाई ने ड्राफ्क की दिया हुआ था, शौकिम आप कै लिए हुँ हूँ नहीं कर रहे थे, आपकी ड्राफ्टिंग स्ट्रॉंग है. You will work on this, और आप चा जाएंगे बैस करने के निर भी. But यह questions आपको अपने आपको खुद करने पड़ेंगे.